वडाला चौंक के निकट स्थेत रंजीत नगर में गट साइं एक युवक ने कॉलेज छात्रा के घर के बाहर से उसके अफ़रन का प्रियास किया हाला की लड़की के भाईयों ने अफ़रन करताओं का मुकाबला करते हुए बेहन को बचा लिया मगर खोद गंभीर रूप से घायल हो गए इस संबंधी जानकाली देते हुए 19 फर्शिय कॉलेज छात्रा ने पुलिस को दी शिकायत में बताया कि वे वर्क्शॉप चौंक के निकट स्थेत महिला कॉलेज में बीए की चात्रा है उसका आरोप है कि रुजाना कॉलेज आते और जाते समय उसके महले का जैजी नमके एक युवक उसे परिशान करता था और जब महले के बाहर उसके साथ उसने छेड चाड़ की तो उसने उक्त युवक को तमाचा दे मारा जिसके बाद बदला लेने की नियत से उक्त आरोपी अपने साथियों सहित उसके घर के बाहर आ गया और जबर दस्ती उसे कार में बिठाने की कोशिश करने लगा इसी दुरान उसके भाईयों ने शोर सुनकर घर के बाहर आकर उक्त युवक के चुंगल से अपनी बहन को मुक्त करवाया मगर इस विवाद में उसके भाई गंभी रूप से घायल हो गए और आरोपी मौके से फरार हो गए वहीं घटना की सूचना मिलते ही थाना नंबर 6 वर 7 की पुलिस मौके पर पहुच गई थाना प्रभारी हरद्याल सिंग ने बताया कि उनके पास शिकायत पहुंची है और वे जल्द ही इस मामले की जांच कर अगली कारवाई करेंगे कि पूसञार राज का देटा फिर भी उन्हें हार का स्कार्म एक फाल ने पास बाद मीा तो बाद भी चो ने कई मुंड्यां मुं लाके मेरे पिछ्छ पेज़ा सिगा अं उस तो बाद मुंड्यां ने मेन बत्त मीज़य कि घंडी अ जिए और उस तो बाद भी कि अन्ने फं तर्फ श्राम यह घंद अपने हैं और इस तोबार पिछ भीश नेकर चार निकर ऑगए थे शारे नहीं हैं अब एक जो करा दो एकर मेरी कमणेड़ी थे आएं कर दो कि अन्हां थी कारवाई जटी वह एसे मुखिंदर सेंग का रहा है ते फिर भी मैं जाके दा पता कातम जटी कमदेंट देखाया थे वह दी इनने की किती है कारवाई ए माहा था परिंदा ड्वीजन नबर साथ था जो साठे लायक जडी साधी डूटी पंढ़ती हों की जो साठी कारवाई कारवाई पंढ़ दिया हो में खोद परागा जडी डूटी जे साथ नबर विजन दिया ते जे केसे ट्रेटर करना ते फिर होना कह देता जागा